ब्रेक की बाद आपका स्वागत है की हार तरफ चर्चा हो रही है क्या मायने इस चिठी के हैं चिठी का कंटेंट आपने पढ़ा होगा लेकिन एक बाद फिर से दर्श को को पल के सुना देता हूँ दिली सरकार ने सोलर पॉलिसी की घोशना कर दी है आपसे निवेधन है कि क्या अपने डर्द और गुसे को सामने रखने की कोशिश की गई है और वो हकीकत इस तरह है हम दिली में बहुत ही सराहनिया काम कर रहे है और इस बात से मोदी सरकार को बहुत ज़्यादा परिशानी है सोलर पॉलिसी हो जिसकी चर्चा युनाइटेड नेशन और ग्रीन पीस में हुई है या और इवन हो जिसको अमेरिका तक ने सराहा है या मोहला क्लीनिक हो जिसे पूरी दुनिया जिसके बारे में प्रशंसा कर रही हो प्रीमियम बस सर्वेस हो जिसके बारे में शुरुआत से पहले ही लोग उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं और सराहना कर रहे हैं इतनी सारी अच्छी चीजों के होते हुए भी दिल्ली में हो क्या रहा है CBI की कभी RAID पढ़ा देते हैं कभी ACB को हमारे पीछे लगा देते हैं कभी फर्जी मुकदमे बना के एक एक करके हमारे MLA को टार्गेट किया जाता है और बाद में पता चलता है वो मुकदमे फर्जी थे और अब तो हद हो गई है कि जो चीज 1953 से दिल्ली में चली आ रही है संसिद्य सचिव यानि पार्लेमेंटरी सेक्रेटरी उनको 1953 में BJP की सरकार में भी वो होते थे और कॉंग्रिस की सरकार में भी वो होते थे और आज केवल दिल्ली में ही नहीं देश की आठ नौर राज्यों में हैं वो और उनको एक मुद्दा बना के किसी न किसी प्रकार से कोशिश की जा रही है कि सरकार में उथल पुथल मचाई जाए तो ये चिठी तो जो वो कर रहे हैं उनका next step है कि अभी तक आप जो कर रहे हैं हम इतना अच्छा काम करके आपको दिखा रहे हैं देश ही नहीं दुन्या के लोग तो मोदी जी विकास का नारा लगाते थे पर विकास तो यहां कहीं कर नहीं रहे है वे कहते थे state और center साथ में मिलके चलेगी पर यहां तो ऐसा लग रहा है कि उन्हें अपनी गद्धी हिलती भी दिख रही है जबकि उन्हें तो डरने की भी कोई बात नहीं है तो यह चिठिस केवल इस बात का संकेत कर रही है कि मोदी जी हम एक और अच्छा काम करके लिया है अब आपकी बारी है अल जी सहब के थूँ आप करवा लिजे जो आपको करना है जिस परकार आपने बस्ती जी का इस्तमाल किया और उनको पुरुस्कृत किया अल जी भी शायद कुछ पुरुस्कार की उपेक्षा में होंगे अनिल जी आपने रिचा जी को सुना साफ साफ उनका कहना है कि इतना अच्छा काम कर रही है हम आपनी पार्टी की सरकार सिर्फ देश के अलग-अलग हिस्तों मनी बलकि विदेशों में इसकी चर्चा हो रही है लेकिन बार-बार केंड़ सरकार रहम में रोड़े अटकारी इसलिए चिठी लिखी है और जो मौदुदा हालाद दिल लिखे हैं इस चिठी के जरीए बयान करने की कोशिच की गई है आप कितना संतुष्ट है इस बाद मैं हाज जोड़के निवेदन करता हूँ अरविंदि केजरीवाल जी से और रिचाजी से कंसकमच देश के अंदर आप इस प्रकार के एक प्रकाष्ठा को न जाएं जहां पर भाषाएं संबिधान को क्रॉस कर देती हैं कम से कम राष्टपती उपराज्यपाल और चुनावाय संबिधानिक पद है आप इस पर भी पत्र के माध्धम से कटाक्ष लिखते हैं यह पत्र नहीं है यह उद्दंडता की प्रकाष्ठा है और मैं जो कह रहा हूँ मेरा निवेदन है आम आद्मी पार्टी की प्रवक्ता से कृपया मैंने सांती से सुना है उमीद करता हूँ कि मालवा चेतर के अंदर मध्य प्रदेश के मध्य चेतर के अंदर उसके बनवासी चेतरों में किस प्रकार से उर्जजा चेतर के अंदर सिवरासिंग चम्हान की सरकार कांद कर रही है ऐसी रमन सिंग जी की सरकार जो है बस्तर के चेतर में जिस प्रकार से कांद कर रही है वो एक स्वागत हूं एक सगराब में बिब्रक्ष चिनाते हम सहयोग करेंगे। लेकिन मेनी हाथ जोड़ते, अरवंद केजरिवाल जी से और उनके इन प्रभगताओं से। मोदी जी आपके फीशे नहीं पड़े हैं आप दिली और देश को यह दिखाना चाहते हैं कि देखिए मैं हूँ जो मोदी से लड़ सकता हूँ लेकर आप ऐसे हैं नहीं कि आप मोदी से लड़ने की सिर्फ बात इसले कर रही है कोई कि आपको स्याक्रत करनी है मेरा दूसरा आपसे आग्रह है जिस परकार से आपने भासा का प्रयोग किया है जिस परकार से आप लेक्टिनन गमाल लोको कहते हैं कि मोधी जी सुना है आपसे खुस है आपको उपराश्टुपति नहीं बनाएंगे आप कुछ कर लिजिए किया कभी उपराज्य पाल ने पलट के आपको जवाब दिया है उनकी सालींता देखी है आपने कितना बरदास कर रहे हैं आपको जिस प्रकार से ये भाषा आपने लिखी है क्या ये राज्किय भाषा है मैंने देखा है कि पत्रकाईता में भाषा को बदलते हुए देखा है क किस समय उनुसार सब्दों का हेर फेर होता है लेकिन राजनीति के अंदर आपने राज़किया भासा को बदल दिया कुछ सब्दों के सम्मान को बदल दिया राज़पती के साथ मानलिया सब्द लगता है उसको बदल दिया उपराजी पाल की संविधानिता को बदल दिया चु में आप 59 NRHM की गला घोट करके डिस्पेंसरियों को महला क्लिनिक को कनवर्ट कर रहे हैं महला क्लिनिक किराय पर एक दुकान चल गई है आपके लोग कहते थे कि 5 क्रोड की डिस्पेंसरी बंती थी रिचा पांडे जी मैं चुनोती देता हूं चैनल पर अर्विंद केजरिवा सब्सक्राइब करते हैं अपनी बात कहते हैं आप मीडिया से जन्मा हुआ आपकी पाल्टी है आज पत्रकारों का जवाब नहीं देते आप सुनना चाहते नहीं हैं एंकार की प्रकाष्ठा बरपहं के हैं और सरीव बनने का नाटक रखते हैं आप लोग कल को यही दंतार से पूछेगी और आप यह डायलोग बोलना छोड़ती जी आप हार पचा नहीं पा रहे हैं अर इतनी पुरानी पार्ती है हार जी चलती रहती है तो इसका क्या अर्थ सते शर्वाजी भी हमारे साथ जोड़े है रिचार जी को हमने सुना अलिलजा जी को अपने सुना सते जी आपको क्या लगता है जिस चिट्टी में जिस तरह की भाषा इस्तेमाल किया गया यहां पर अलिलजी ची कहते हैं कि वो भाषा ठीक नहीं है पच्टर चार में ऐसी जाजनीति की शुरुवात हुई जिसमें केवल जूट ही जूट था। कॉंग्रेस की सरकार को हटाने के लिए और खुद सत्ता में आने के लिए बीजेपी और आम आदमी पार्टी में कंपेटिशन हो गया कि कौन बड़ा जूट बोल सकता है। के बस की विकास करना नहीं है। कहा ज़रा है कि जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं सियमर्विन के जिवाल वो भाषा ठीक नहीं है। कौंग्रेस की ओर से एक आरोपी भी लगाया गया कि समविधान के समविधानिक रूप से आप मुख्यमंत्री तो बन गए। सत्ता प्रचंड वहुमत से आपको मिल गई। लेकिन जब आप सत्ता में आ गए तो समविधान के स्वरूप को देखते हुए आप काम नहीं कर रहे हैं। देखे एक बहुत आश्टेरे जनक बात है कि जिस देश का प्रधान मंत्री एक देश के चीफ मिनिस्टर को नकसलवादी कहता है, कहता है जंगल चले जाओ और जो कॉंग्रेस के लोग हैं या जो LG महाशा हैं जो लोग कहते हैं कि मांसिक संतुलन खराब हो गया है और एक ज बात मीडिया में भी है आप इसको ये जग जाहिर बात है कि आप लोगों की भाशा कैसी है आपको यहां भाशा का दर्द हो रहा है परन्तु आपको आम जनता का दर्द नहीं दिख रहा है कि MM खान जैसे एक ओफीसर की हत्या हो गई और उनके हत्यारों को बचाने के लिए म हमारे पीछे CBI की CBI लगा दी जाती है एक पिंजरे का तोता है जैसे आप कहते हैं वैसे करता है एक LG का ओफिस है आप आपके दबाव में वो कारे कर रही हैं आपने जो फाइल होम मिनिस्टर ने बना के दी आपने बिल में लेगेटिव लिख के भेजा है तो वो अपने की कोशिश की वैसा ना करें तो बहुत अच्छा होगा क्यूंकि जनता बहुत समझदार है और वो देख रही है मैं यहां पर एक आपका ध्याना करशित करना चाहूंगी कि मोदी जी इतने अपसेस्ट हैं अर्विंद केजरिवाल जी से कि अर्विंद केजरिवाल ज जस्ता हो गया है और दाले आपकी थाली में पहले भी नहीं थी सबजियां भाग रही है इसकी उनको चिंता नहीं है लोग त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं इसकी उनको चिंता नहीं है विदेश के दौरे से जब वो पहली बार जब भारत में कदम तुरंत रखते हैं तो तो सबसे पहले वो फोन उठा कर पूछते हैं अर्विन केजरी वाल ने क्या किया? वो चाहे कुछ ना कह रहे हो और उन्होंने कोई कसर भी नहीं छोड़ी है तो उन्होंने जो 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 उन्होंने कहा है कृपया उसका संग्यान ले और कृपया अपनी भाशा पे भी बोड़ा सा लगान लगा है ये बात लिखी हुई है कि जो लाइन है में पढ़के एक बार फिर से सुनाना चाहूंगा वैसे आजकल सुनाए कि मोदी जी आपसे बहुत खुश है अल जी साब के लिए ये बात लिखी है अर्विन के जिवाल जी ने एमेम खान के हत्या में बीजेपी के सालसाद महेश गिरी और बीजेपी के पूर में विधायक कमर सिंग तवर का नाम प्रमुकता से लिया जा रहा है आपने बड़ी खुबतूर सी ते कहकर अपनी पुलिस ते कहकर दोनों को बचा लिया पुलिस को दोनों से पूस्ताश न जिए आप देख पिदर को नहीं समझ रहे हैं आप एमेम खान की दो बेटियों को क्या जवाब देखे आप बीच में उकत न करें आप एक पुलिस ने क्यों अंधर नहीं किया आप से शंदू की राज़ी से आकर ने आ है इसलिए आपको देश की जंता उखार के फेंकेगी ज़र जवाब लिजिए आपके सवाल के जवाब देखें अनिल जी जो आपके सवाल उटाया है परंतु देश की जंता, एमें खान का परिवार आपसे परिवार आपना साल रही है लेकिन कभी भी हमारी मुख्यमंत्री और केंदर की सरकार में कभी टक्राव नहीं हुआ उन्होंने बड़े तरीके से उसको हैंडल किया जितना विकास दिल्ली में उस गौर्मेंट ने 15 साल में किया है उस विकास को आप देख सकते हैं उन्होंने जो चुप चाप काम कर दिये कभी भी कोई सवाल ने उठा जगड़े का आज ये जब से मुख्यमंत्री बने है जब से केंदर में मोधी जी परधान मंत्री बने है सिर्फ लड़ाई कर रहे हैं इसके अलावाए कोई काम नहीं कर दिया जा रहा है पहले आप मेरी बात सुन लिजे आज आज आम आदमी पार्टी आपकी आपकी किरकिरी क्यों बन गया है क्यों हर चीज़ पे आप अपना पिंजरे का तोता हमारे पीछे छोड़ देते हैं वो इसलिए क्योंकि आप लुक्सिंग कि राजनीती कर दिया है पहले पांग्रेस दीने विकास की बात करिए जहांकि आपने विवादा किया जंता से चली सखार हैं अप दिल्ली के लिए अनिज़ आप रही हूं ना रिचा जी दिल्दी में देश में ऐसे कई राज्य हैं जो भाचपात की पार्टी के नहीं हैं, जो भाचपात से संबंदित नहीं हैं. जैसे ताम में लाड़ू मांना दर्बिनी मुझनतर कड़ेगा मैं पांडी चेरी में अलग से सरकारे हैं अंदर प्रदेश में तेलंगारे के अंदर अलग सरकारे हैं वहां के मुख्यमंदरी कभी सिकायत नहीं करते है इस देश के अंदर नजाने ऐसी संबैधानिक ऐसी घट अर्विन केस्जिवाल जो है उनके उपर मोदी का फेविया है गारी जारी है झाल, झाल, झाल